हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज मैं जो ये रीडिंग करने जा रही हूँ ये एक सजेस्टिव टॉपिक के ऊपर ही है एंड वो टॉपिक ये है About Your Future Children. तो आपके फ्यूचर के जो चिल्ड्रन होंगे उनके बारे में हम आज इन डिटेल में बात करेंगे। और ये जो रीडिंग है ये timeless है और general reading है एंड फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और uh, मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है गाइस, एंड इसी तरह ही प्यार सपोर्ट दिखाते रहो मेरे चैनल को। एंड uh, यहाँ पे मैंने दो पाइल्स रखे हुए हैं। पाइल नंबर वन उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट वन से लेके फिफ्टीन के अंदर आता है, या फिर आप ग्रीन कलर फेदर को पाइल नंबर वन के अकॉर्डिंग ले सकते हो। एंड पाइल नंबर टू उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट सिक्सटीन से लेके थर्टी वन के अंदर आता है, या फिर आप ऑरेंज कलर फेदर को पाइल नंबर टू के अकॉर्डिंग ले सकते हो। मीन्स अपने अपने बर्थ डेट के अकॉर्डिंग आप पाइल चूज़ कर सकते हो, या फिर कलर्स के अकॉर्डिंग भी आप लोग अपना अपना पाइल चूज़ कर सकते हो, ये आपके ऊपर ही है। तो अभी हम शुरू करते हैं पाइल नंबर वन से। तो यहाँ पे मैंने दो कार्ड्स निकाले हुए हैं। पहला है the world card and five of wands card in reverse. तो आपके जो फ्यूचर के चिल्ड्रन होंगे ना, वो लोग आइदर एक अर्थ साइन से रिलेटेड उनका पर्सनैलिटी होगा या फिर एक फायर साइन से रिलेटेड उन लोगों का पर्सनैलिटी होगा। और एंड एक चीज़ मैं बता दूं, आपके जो बच्चे होंगे वो बचपन से ही थोड़े मैच्योर टाइप की बातें करेंगे, मीन्स थोड़े समझदारी टाइप बातें। अ, ऐसे होते हैं ना बच्चे जो कि बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं, क्यों हुआ, कैसे हुआ, किस लिए हुआ, ऐसा क्यों हुआ, प्लीज़ मुझे बताओ, मुझे जानना है, like that kind of things, okay. क्योंकि उनको क्यूरियोसिटी रहेगी कि हर एक चीज़ के बारे में इन डिटेल जानना। और एक वर्ड में अगर मैं डिस्क्राइब करूं आपके जो फ्यूचर के बच्चे होंगे तो वो लोग एक मल्टीटास्कर होंगे। दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं होगी जिनके बारे में उन लोगों को जानने की चाह नहीं होगी। एंड टेक्निकल वे में भी आपके बच्चे बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। मीन्स आप देखते होगे ना बच्चों को कि मोबाइल्स, लैपटॉप्स ये सब कितनी आसानी से यूज़ कर लेते होंगे। एंड आपके बच्चे वो सब का उन लोगों के अंदर एक स्ट्रॉन्ग नॉलेज होगा बचपन से ही, बहुत ही ज़्यादा मीन्स एज से ज़्यादा ही मैच्योरिटी रहेगी आपके बच्चों के अंदर।
और जब आपके बेबीज आपके लाइफ में आ जाएंगे, एट that time आपकी पूरी लाइफ कंप्लीट हो जाएगी। You all will feel कि आप लोगों को सब कुछ मिल गया है। आप खुश रहोगे, आपकी फैमिली खुश रहेगी, एक बहुत ही खुशहाल हैप्पी हैप्पी टाइप के वाइब्स दिख रहे हैं मुझे यहाँ पे। और एक चीज़ मैं बता दूं कि आपके बच्चे को कम्पीट करना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता होगा। ही और she loves to compete. आ देखते हैं कौन सबसे बेटर है, like not in a negative way but in a friendly way, क्योंकि आपके जो बेबीज होंगे ना उनको जीतने का शौक रहेगा थोड़ा, और वो लोग बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल साइड से ही होंगे। और इन their near future जब वो लोग बड़े हो जाएंगे, एक रिच जिसको बोलते हैं ना, एक रिच पर्सन बन जाएंगे, पैसे से खेलेंगे। मतलब आपके बेबीज़ के करियर जो होगा ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे साइड से होगा। मीन्स ये पर्सन कई सारे करियर्स में अपना नाम बनाएंगे, एक मल्टीटास्कर होंगे, मैंने पहले ही बोला है। लेकिन आपके बेबीज़ को वहाँ तक पहुँचने के लिए कई सारे दिक्कतों से गुजरना पड़ेगा, कई सारे कॉन्फ्लिक्ट्स से गुजरना पड़ेगा, कम्पीट करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है जब एक बेहतर इंसान किसी जगह पे आ जाता है कम्पीट करने के लिए तो दूसरे सिर्फ कम्पीट नहीं करते हैं, रास्ते से हटाने की भी कोशिश करते हैं, through gossips, through bad things, okay. लेकिन आपके जो बेबीज़ होंगे ना उनमें वो मैच्योरिटी होगी, सिचुएशन को किस तरह से हैंडल करना चाहिए उनको पता होगा। एंड आपके बेबीज़ उस लेवल तक एक ऑथोरिटेटिव पोजीशन, मुझे अभी दिखा ये वर्ड, ये एक चैनल मैसेज है। आपके बेबीज़ जिस भी प्रोफेशन में जाएंगे वहाँ पे एक ऑथोरिटेटिव पोजीशन में पहुँच जाएंगे, and because of their name आपका भी नाम होगा। और जहाँ बात करूँ मैं आपके बेबीज़ की लव लाइफ की, तो जब वो बड़े हो जाएंगे तब एक बात मैं बता दूँ, आपके बेबीज़ बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल होंगे, बहुत ही प्रिटी, बहुत ही सुंदर होंगे, ठीक है। तो उनके स्कूल कॉलेजेस टाइम पे भी आ, कई सारे आ, लोग होंगे जो कि उनको डेट करना चाहेंगे। एंड आपके बेबीज़ में वो इमोशनल साइड होगा, वो केयरिंग साइड होगा एंड बिकॉज़ ऑफ दैट लोग थोड़े अट्रैक्टिव फील ज़रूर करेंगे। हमेशा आपके बेबीज़ को एक सपोर्ट मिल, मिलता ही रहेगा, चाहे वो आपकी फैमिली हो या फिर बाहर कहीं पे भी हो, करियर लाइफ या फिर कहीं पे भी। और लव लाइफ में भी आपके बेबीज़ को थोड़े प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ेंगे जब वो लोग एडल्टहुड में एंटर करेंगे, क्योंकि उनके पास कई सारे ऑप्शंस होंगे और एक सही लाइफ पार्टनर चूज़ करने में उनको थोड़ी दिक्कतें आएगी। शायद एक टाइम पे मुझे ये दिख रहा है दो या तीन लोग भी उनको ट्राई ज़रूर करेंगे, पर सही डिसीजन आपके जो बेबीज़ होंगे वो ले लेंगे इन देयर फ्यूचर। तो मुझे यहाँ पे बहुत सारी अच्छी चीज़ें ही दिख रही है। आपके बेबीज़ का नाम होगा in their near future, rich person होंगे, करियर पाथ तो कमाल का है, लव लाइफ भी अच्छा खासा है, मीन्स थोड़ा तो दिक्कत आएगी ही आएगी, ये तो दिख ही रहा है, लेकिन उसके अंदर वो मैच्योरिटी होगी कि वो सारी सिचुएशंस को आराम से हैंडल कर लेगा। यहाँ पे मैंने कुछ कार्ड्स निकाले हुए हैं। पहला तो है इमोशनल। तो आपके जो बेबीज़ होंगे वो थोड़े इमोशनल साइड से होंगे। मुझे यहाँ पे दो या तीन बेबीज़ दिख रहे हैं, ठीक है, अगर नंबर की बात करो तो। एंड uh, थोड़े इमोशनल साइड से होंगे, लेकिन उनमें एक चीज़ होगा कि खुद की तकलीफ़ को दूसरों के सामने जाहिर नहीं करते होंगे, शेयर नहीं करते होंगे, बहुत जल्दी दूसरों को फॉरगिव कर देते होंगे, चल छोड़ो कोई बात नहीं, लाइक that. बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल नेचर होगा, मीन्स जहाँ पे ये पर्सन इतने ज़्यादा इमोशनल होंगे, एट द सेम टाइम आपके जो बेबीज़ होंगे वो बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल वे में अपनी करियर लाइफ को हैंडल करते होंगे। एक चीज़ तो ये पक्का है। और आपके बेबीज़ जो होंगे वो कई सारी चेंजेस शिफ्ट से गुजरेंगे, चाहे वो उनका करियर हो या फिर लव लाइफ हो, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन से ज़रूर ही गुजरेंगे। एंड उनके लाइफ में हर चीज़ टाइम के अकॉर्डिंग होगा, धीरे धीरे होगा। और एक टाइम ऐसा आएगा आपके बेबीज़ के लाइफ में जहाँ पे कि ये पर्सन को मीन्स इनकी लाइफ पूरी चेंज हो जाएगी। लाइक करियर लाइफ में शायद मुझे ये एक चीज़ दिख रहा है, सडन एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी एंड वहाँ पे ये पर्सन सडन एक्सेल कर लेंगे। ये पर्सन ने कभी सोचा नहीं होगा कि इतने दूर तक पहुँचेंगे, बट कुछ ऐसा होगा ये पर्सन की लाइफ में कि ये पर्सन को आसमान की ऊंचाई तक पहुंचा देंगे। और एक चीज़ है, ये पर्सन में मैच्योरिटी इतनी ज़्यादा होगी कि इनके फ्रेंड्स, इवन आप लोग भी, आप लोग भी आपके बेबीज़ को पूछोगे जब ये बड़े होंगे कि ये काम करना सही रहेगा, वो काम करना सही रहेगा, एडवाइस लोगे, क्योंकि ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा अच्छे से एडवाइस देते हैं। एंड आपके बेबीज़ को थोड़े होमसिक पर्सन होंगे, मींस फैमिली आपके बेबीज़ के लिए बहुत ज़्यादा मैटर करेगी। आप दोनों बहुत, मींस आप जो मेरे व्यूअर्स एंड आपके जो स्पाउस होंगे, आप दोनों ही मैटर करोगे आपके बेबीज़ के लिए बहुत ज़्यादा। एंड कुछ लोगों के लिए मुझे ये दिख रहा है कि शायद आपके बेबीज़ होम में पैदा हो, मींस होम डिलीवरी हो, या फिर कहीं पे एक होम, जैसे नर्सिंग होम में कहीं एक वार्ड होगा जहाँ पे कि होम का यूज़ हुआ होगा, समथिंग कुछ उस तरह का दिख रहा है मुझे। इधर घर पे पैदा होंगे आपकी बेबीज़, लेकिन होम यहाँ पे होगा ही होगा। देन ये बेबीज़ को अगर जब आपके बेबीज़ जब शादी की उम्र हो जाएगी उनकी, तो वो जब किसी रिलेशनशिप में आएंगे तो जॉइंट फैमिली में ही रहेंगे, वो कभी भी सेपरेट नहीं होंगे आपसे। नो का सी, कभी भी सेपरेट नहीं होंगे आपकी बेबीज आपसे। और एक चीज़ मैंने कुछ एडवाइस कार्ड निकाले हुए हैं गाइस आपके लिए। Tell your feelings to your loved ones. तो आप शायद थोड़े ऐसे पर्सनैलिटी हो जो कि इतनी जल्दी ओपन अप नहीं होते हो दूसरों के सामने। तो अगर आप मैरिड हो या फिर आप अनमैरिड हो, that doesn't me doesn't matter here. आपको अगर आपके बेबी से रिलेटेड कुछ भी बात करनी हो तो आप खुल के अपने स्पाउस के साथ बात करना। जितनी बातें आप क्लियरली बोल सको, मीन्स अगर आप चाहते हो बेबीज करने के लिए तो go and talk to him, okay. जो मन में हो वो बोल दो, या फिर आपको अभी भी बेबीज नहीं चाहिए तो वो भी आप बता सकते हो कि हम लोग प्लान करेंगे and then will we will have our babies, like that kind of stuff. तो डिवाइन आपको एक चीज़ बोल रही है कि जो मन में है बेबीज से रिलेटेड तो आप अपने स्पाउस को बता सकते हो। You need to select the correct path first and then move with full force to achieve that target. पहले तो एंजल्स यही बोल रहे हैं मुझे कि आप खुद ही कंफ्यूज हो कि आपको करना क्या है, मीन्स आपको अभी बेबीज करना है या नहीं करना है, या आप प्लान करना चाहते हो, आप बहुत कंफ्यूजन से चल रहे हो। Take decision by observing both the sides, positive and negative of each situation. यहाँ पे बोथ द साइड्स कौन है मैं बता देती हूँ, आप एंड आपके स्पाउस। यहाँ पे फैमिली क्या बोल रही है उस पर आप इतना ध्यान मत दो, आप क्या सोच रहे हो एंड आपके स्पाउस क्या सोच रहे हैं बेबीज से रिलेटेड। कोई भी आपका इशू है कि आपको अभी करना है बेबीज या नहीं करना है, हर एक चीज़ को एक दूसरे के साथ बातचीत करके डिसाइड करो एंड then आप मूव ऑन करो अपने लाइफ में, ठीक है। आपको बेबीज चाहिए, यहाँ पे दो या तीन बेबीज मुझे दिख रहे हैं। अगर आपको अभी बेबीज नहीं चाहिए, बाद में चाहिए, तो वो प्लानिंग के साथ आप आगे बढ़ सकते हो अपने लाइफ में। तो ये आपके ऊपर ही है। ये डिवाइन एक्चुअली कुछ बताना चाहती थी, इसीलिए मैंने एडवाइस कार्ड निकाला आपके लिए, क्योंकि मुझे ऐसा फील हुआ कि शायद आपके मन में थोड़े कंफ्यूजन चल रहे हैं, इसीलिए। तो ये रीडिंग था पाइल नंबर वन लोगों के लिए। और अगर आप लोगों को मेरे वीडियोस जो है वो रेजोनेट होता है या फिर आपको अच्छा लगता है सुनने के लिए, तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करो, लाइक करो एंड शेयर भी करो अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ, and spread love and trust everywhere, okay. And मेरे ब्लेसिंग्स तो हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है guys. Take care and be safe. And अभी हम लोग मूव करते हैं पाइल नंबर टू की तरफ। सो पाइल नंबर टू मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए दो कार्ड्स निकाले हुए हैं, the chariot card and knight of swords card in reverse. तो आपके जो फ्यूचर के चिल्ड्रन होंगे, मीन्स आपके जो बच्चे होंगे, वो आइदर एक वाटर साइन से रिलेटेड उनकी पर्सनैलिटी होगी, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, या फिर उनकी पर्सनैलिटी में एयर साइन का इन्फ्लुएंस होगा, जेमिनी, लिब्रा या फिर एक्वेरियस, ओके। और जहाँ बात करूँ मैं आपके फ्यूचर के चिल्ड्रन की, तो यहाँ पे मुझे एक या फिर तीन, मैक्स चार बच्चे दिख रहे हैं, ठीक है। ये आपके ऊपर ही है, लेकिन मुझे लगता है कि आप जो मेरे व्यूअर्स देख रहे हो, हो इस रीडिंग को, आप एंड आपके स्पाउस जो हो वो एक बच्चे से ही खुश रहते हो, रहोगे। मीन्स आप दोनों के माइंडसेट ऐसा है कि एक बच्चा हो लेकिन सही परवरिश उससे मिले, सब कुछ हम उसे प्रोवाइड करें, ऐसा आप अपने स्पाउस के साथ बातचीत करते होगे। अगर आप मैरिड हो, अगर आप मैरिड नहीं हो तो जब आपकी शादी होगी तब आप दोनों इसी तरह ही बातचीत करोगे। तो यहाँ पे मुझे एक, तीन या फिर चार बच्चे दिख रहे हैं, मैक्सिमम मुझे एक बच्चे ही दिख रहे हैं, ठीक है। और जहाँ बात करूँ मैं आपकी बेबी की नेचर की, तो विल पावर तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। मीन्स आपके जो बेबीज़ होंगे ना, उनका बचपन से ही एक माइंडसेट मतलब क्लियर ही होगा कि फ्यूचर में उनका गोल क्या है, क्या बनना है। एंड वो हमेशा आपको बोलेंगे कि मैं बड़े होके ये बनूंगा या ये बनूंगी, लाइक that, ठीक है।
और एक चीज़ मैं बता दूँ कि सक्सेस तो है करियर लाइफ में, सक्सेस आपके बेबीज़ को पक्का मिलेगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पेशेंस जिसको बोलते हैं ना, वो आपके बच्चों में हमेशा रहेगा। सपोज़ आज कुछ प्रॉब्लम हो गया, इसका मतलब ये नहीं होगा कि वो आ, काम ही छोड़ देगा या छोड़ देगी, नहीं। नेक्स्ट डे उसी काम को एक नई तरीके से करना शुरू कर देंगे आपकी बेबीज। उस तरह का उन लोगों का माइंडसेट ज़रूर होगा। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं कि आपके जो बेबीज़ होंगे ना, उनमें थोड़ा गुस्सा, एग्रेशन थोड़ा हद से ज़्यादा होगा। एंड आपके जो स्पाउस हैं या फिर जो होंगे, उनके अंदर भी ये एंगर इशू थोड़ा है, एरोगेंट साइड से हैं। एंड because of that, जैसे कि वो चीज़ जीन्स में ही आपके बेबीज़ को मिला है, वो रहेगा गुस्सा पक्का, मतलब एक्सट्रीम लेवल पे ही होगा, चाहे आपके बेबी लड़के हो, बेबी बॉय हो या बेबी गर्ल हो। मतलब अगर गुस्सा हो जाते होंगे ना तो वो किसी को भी पीट सकते हैं, लाइक that. थोड़े रूडली बात करते हैं एट that time. और कोई भी इंसान आपके बेबी से ज़बरदस्ती कोई काम करवा नहीं पाएगा, क्योंकि ज़िद्दी स्टबर्ननेस मुझे स्ट्रांगली दिख रहा है आपके बेबीज़ के अंदर, होगा, पक्का होगा। और कई सारे काम को एट ए टाइम करने की एक चाह हमेशा रहेगी आपके बेबीज़ के अंदर, क्योंकि उनका जो ड्रीम होगा ना, वो छोटे मोटे काम करने में नहीं होगा। जो भी काम करेंगे ना, वो हायर लेवल पे जाके करेंगे, दूसरों को थोड़ा कंट्रोल में रख के करेंगे। आपके बेबीज़ को किसी की भी मोटिवेशन की ज़रूरत कभी नहीं पड़ेगी, सेल्फ मोटिवेटेड पर्सनैलिटी होगी उनकी। और जो भी एक गोल सेट करेंगे ना आपके बच्चे, वो फ्यूचर में निभा के ही दम लेंगे, चाहे इसके लिए उन लोगों को जुगाड़ ही क्यों ना करना पड़े। थोड़ा जु-, जुगाड़ साइड ज़रूर होगा, लेकिन ये आप पूरी तरह से गलत भी नहीं बोल सकते हो, क्योंकि हर काम आप सही वे में करोगे, अच्छे वे में करोगे, आप सोच लोगे, लेकिन दूसरे जो होते हैं वो लोग आपको, आपको कभी भी वैसा करने नहीं देंगे। तो उस टाइम पे आपके बेबीज थोड़े जुगाड़ साइड भी यूज़ करेंगे, just to get their goals, not in a negative way, ठीक है, किसी के साथ गलत करके नहीं, पर थोड़ा टेढ़ा रास्ता यूज़ करके वो लोग अपना करियर लाइफ में एक्सेल कर लेंगे, लेकिन सक्सेस हासिल करके ही दम लेंगे।
एंड वर्क प्लेस में भी उनका थोड़ा झगड़ालू स्वभाव रहेगा उनके कलीग्स के साथ, मन मुटाव टाइप चीज़ें रहेंगी। और जहाँ बात करूँ मैं, और एक चीज़ मुझे दिखी अभी दैट ट्रैवलिंग ठीक है? आपके बच्चों को घूमने फिरने का बहुत शौक रहेगा बचपन से, मीन्स हमेशा they were ready to go with you. आपको बोलेंगे कि मामा पापा मुझे यहाँ पे जाना है, आप लोगों के साथ जाना है, वेकेशंस में कहाँ चलेंगे, इस जगह पे जाएँगे, उस जगह पे जाएँगे। और जब उस तरह की बातें आपको बताएँगे वो जब बच्चे जब छोटे होंगे। एंड अगर आप उनको एक सेलफोन ला के दोगे तो उसमें वो रिकॉर्डिंग करेंगे, उसमें कोई यूट्यूब चैनल खोल लेंगे, मतलब एक पैशन होगा आपके बेबीज़ के अंदर घूमने फिरने का, ट्रैवलिंग का, डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स के बारे में जानना का, जैसे कि एक ऑब्सेशन टाइप का होगा। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूँ, अगर आप सही गाइडेंस के तौर पे धीरे धीरे उनको गाइड करोगे ना, उनके अंदर एक डिसिप्लिन साइड आ जाएगा, अपने काम को एक टाइम टेबल के हिसाब से करना शुरू कर देंगे। एंड वही चीज़ आपके बेबीज़ को लाइफ में आगे लेके जाएगी, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूँ, अगर मैं लव लाइफ की बात करूँ आपके बच्चों की, जब वो लोग अपने एडल्टहुड में पहुँच जाएँगे, एट दैट टाइम उनके जो पार्टनर होंगे उनके साथ आपके जो बेबीज़ होंगे, मतलब आपके जो बच्चे होंगे, थोड़ा उनका आर्गुमेंट्स हमेशा रहेगा। मीन्स आपके जो बच्चे होंगे उनका जिनके साथ शादी होगी उनके साथ थोड़ी बहुत कहा सुनी रहेगी, क्योंकि because of your babies anger, और uh, बहुत ही ख़राब झगड़ा दिख रहा है मुझे यहाँ पे, क्योंकि कंट्रोल इशू रहेगा आपके बच्चे एंड उनके स्पाउस के अंदर में, कौन सबसे बेटर है लाइक that. क्योंकि आपके जो बच्चे होंगे उनको बहुत ही कम एज से एज में ही प्यार हो जाएगा किसी के साथ, इंटेंस एक रिलेशनशिप में एंटर कर जाएँगे, एंड उनके भी बेबीज़ जल्दी आने के चांसेस मुझे दिख रहे हैं। तो आप थोड़ा देख लेना कि वैसे तो गलत भी नहीं है आजकल के टाइम में, पर आपके जो बच्चे होंगे उनकी शादी बहुत जल्दी हो जाएगी, ठीक है, एंड वो उनके भी बच्चे बहुत जल्दी लाइफ में आ जाएँगे। तो ये एक चैनल मैसेज था, इसीलिए मैंने बता दिया। और आपके जो चिल्ड्रन होंगे उनके डार्क डीप ब्लैक कलर आंखें होंगी, ठीक है, थोड़े वाटरी आइज मुझे दिख रहे हैं, और बहुत ही ज़्यादा प्रोटेक्टिव नेचर होगा जब आपके बेबीज़ बड़े हो जाएंगे।
लेकिन उनके अंदर एक इंट्यूटिव साइड होगा, थोड़ा इंट्यूश मीन्स स्पिरिचुअल साइड से होंगे, लेकिन उनको इसके बारे में इतनी जल्दी पता नहीं चलेगी, ठीक है। उनको लगता होगा कि नहीं यार ऐसे ही मीन्स वो कुछ ना कुछ बोल देते होंगे एंड वो चीज़ हो जाती होगी, लेकिन उसे वो चीज़ सीरियसली आपके बेबीज़ कभी लेंगे नहीं, लेकिन उनके अंदर वो इंट्यूटिव साइड ज़रूर होगा। एंड आपके जो बेबीज़ होंगे ना वो आपके स्पाउस के नेचर के अकॉर्डिंग होंगे, मुझे वही दिख रहा है। लेकिन आपके बेबीज़ को उनके लाइफ के पर्पस पता है, डिवाइन उनको हमेशा साइंस देती रहेगी। अ, कुछ करते होंगे, कोई काम रुक जाता होगा, मीन्स डिवाइन उनको बोल रही होगी कि ये काम मत करो, लेकिन वो जाके वही काम करेंगे, तो कभी-कभार उनको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी। थोड़े सेंशुअल साइड से होंगे, दिखने में आपके बच्चे जो होंगे वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होंगे पक्का। एंड uh, उनके अंदर थोड़ा वो सेंशुअल साइड होगा एंड बिकॉज ऑफ दैट वो बहुत जल्दी रिलेशनशिप में भी आ जाएंगे। कई सारे डेट भी करेंगे आपके बच्चे जब बड़े होंगे, ठीक है। कई सारों को रिजेक्ट भी करेंगे, लेकिन आपके बच्चे जो होंगे उनका मैरिज होगा वो लव मैरिज ही होगा और उनके लाइफ में बेबीज़ बहुत जल्दी आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ एडवाइस कार्ड निकाला हुआ है आपके लिए, मेरे व्यूअर्स जो ये देख रहे हो। Nice future is waiting for you, so relax and now take action. तो अगर आप सोच रहे हो बेबीज़ करने के बारे में तो ये टाइम आपके लिए सही रहेगा। डिवाइन वही बोल रही है आपको कि आपके जो बेबीज़ होंगे वो एक लक के साथ आपके लाइफ में आएंगे, तो अगर आप चाहो तो आप कर सकते हो। You will get valuable precious stone like diamond after finishing the charcoal, work hard. तो शायद आप लोग मुझे पाइल नंबर टू वहाँ उस साइड से दिख रहे हो जो कि आप लोग बेबीज चाहते हो लेकिन कोई दिक्कत आ रही है आपके लाइफ में and because of that babies नहीं हो रहे हैं आपके, लेकिन आप कई सारे टेक्निक्स या ट्रिक्स बायोलॉजिकली आप ट्राई कर रहे हो जस्ट टू गेट बेबीज, तो आप करते रहो, ठीक है। अगर ऐसा कोई इशू है, हर किसी के लिए ये इशू नहीं है, ठीक है, लेकिन जिनको है आप करो, क्योंकि डिवाइन बोल रहे हैं कि बेबीज़ आपके लाइफ में ज़रूर आएंगे, ठीक है। और जो बेबीज़ आपके लाइफ में आने वाले हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा मीन्स आपके लाइफ में मीन्स लक लेके तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन घर में सब उस बेबीज़ को बहुत प्यार करेंगे क्योंकि थोड़े नटखट नॉटी साइड से होंगे, चाहे वो बेबी बॉय हो बेबी गर्ल हो। The value of love is care, emotions, nurturing and openness. Wow.
तो ये जो बेबीज़ आने वाले हैं आपके लाइफ में, वो आपके लाइफ में प्यार, केयर एंड इमोशंस को जगाएँगे। आपके एंड आपके स्पाउस के बीच में और स्ट्रॉन्ग इमोशनल बॉन्डिंग क्रिएट होगा। एंड हर कोई आपके बेबीज़ को प्यार करेंगे। And here I am seeing कि आपके बेबीज़ बहुत ही ज़्यादा नटखट टाइप से बिलोंग करते होंगे। चोरी छुपे कहीं जाके बैठ के खा रहे हैं कुछ फ्रेश निकाल के या फिर अपने दादा दादी या नाना नानी के साथ कहीं घूमने जा रहे हैं, मंदिर जा रहे हैं, उस तरह की चीज़ें मुझे दिख रही है। पर सबके लाडले या लाडली आप जिसको बोलते हैं ना, वही होंगे आपके बेबीज, ठीक है। तो ये था रीडिंग Pile नंबर 2 लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरा जो रीडिंग्स होता है वो रेजोनेट करता है या आपको सुनना भी बहुत अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करो, लाइक करो एंड शेयर भी करो अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। एंड इसी तरह ही प्यार, सपोर्ट एंड ट्रस्ट दिखाते रहो। मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है guys. Take care and be safe. Love you all. Bye.